हिमाचर प्रदेश विधान सभा में शुकरवार को प्रश्नकाल के दौरान ग्रामिण विकासवा पंचायती राजमंत्री विरेंद्र कमर ने भाजपा सदस्य करनल इंदर सिंग के सवाल के जवाब में कहा कि प्रदेश में पंचायत चुनाव घोशित होने के बाद विभिन पंचायतों के ततकालीन प्रधानों उप्रधान और सदस्यों से 5 करोड 49 लाख रुपए से अधिक की राशी वसूली जानी थी जिसमें से अभी तक 85 लाख 28 हजार रुपए की राशी रिकवर कर ली गई है शेश राशी को वसूलने की प्रक्रिया जारी है ग्रामीर विकासेवों पंचायती राशमंत्री विरेंदर कमर ने एक सवाल की जवाब में कहा कि पंचायत प्रधानों और सदस्यों से रिकवरी की जा रही है वहीं इस तोरान कुलू के विधायक सुंदर सिंग ठाकूर ने आनी विकास खंड की कुंगस पंचायत में हुए गबन का मामला उठाया इस पर ग्रामीर विकास मंत्री ने कहा कि इस पंचायत में 23 कारियों में 17 लाग का घोटाला अभी तक उजागर हो चुका है उन्हें कहा कि इस पंचायत में 200 से अधिक विकास कारे हुए हैं और इसकी जाँच जारी है पंचायती राश मंत्री ने कहा कि यदि कोई दोशी पंचायत प्रतिनीधी गबन की राशी को वापस नहीं करता है तो उसकी संपत्ती को जब्त किया जाएगा और 12.50 यफीस्ती ब्याज भी वसूला जाएगा वहीं शिक्षा मंत्री गोविन सिंग, ठाकुन, विधायक, विने, कुमार, किशोरीलाल, वीरभदर सिंग और हर्शवर्दन चौहान के सयुक्त सावाल के जवाब में कहा कि SMC शिक्षकों को नियमित करने का सरकार का फिलहाल कोई इडादा नहीं है उन्होंने कहा कि इन शिक्षकों की सेवाय जारी रखने के लिए प्रदेश सरकार और SMC शिक्षकों की SLP 24 नवंबर 2020 को सुप्रीम कोट में स्वीकार हो चुकी हैं सुप्रीम कोट ने इन शिक्षकों को हटाने संबंधी प्रदेश हाई कोट के फैसले को भी निरस्त कर दिया है इसके बाद प्रदेश सरकार ने इन शिक्षकों की सेवाय जारी रखने के लिए 25 जनवरी 2021 को आदेश जारी कर दिये हैं उन्होंने ये भी स्पष्ट किया कि सुप्रीम कोट ने इन शिक्षकों को नियमित करने का कोई आदेश नहीं दिया है आएलेम में गई और जिसमें 24 11 2020 को SLP को सुप्रिकार किया गया और उसमें जो हाई कोट के द्वारा जो पारित आदेश थे उनको निरस्त करते हो ये कहा कि जो 177 2012 की जो SMC के संबंद में जो नीती बनी थी उसके अधार पर जो लगाए गए है नेता प्रतिपक्ष मुकेश अगनी होतरी ने इसी सवाल पर कहा कि मुख्यमंत्री को वर्ष 2021 का बजट पेश करने से पहले इन शिक्षकों को नियमित करने की सदन में घोशना करनी चाहिए SMC के मुद्र पर देश सरकार राजनिती कर रही है कि कोई फैसला जो है देश की सबसे बड़ी अदालत से आ जाए और आप उसको इंप्लिमेंट करने के तरीके जो है इस टंक से इजाद करें कि उनको जो है एक साल की एक्स्टेंशन देने उनको रेगुलर करने की हाई कोट का उनके खलाब फैसला आया सरकार जो है सुप्रीम कोट में गई सुप्रीम कोट में और वो प्रभावी लोग थे वो सब लोग सुप्रीम कोट में गए अब जब उन्होंने हाई कोट का फैसला हाई कोट से फैसले को नरस्त किया गया और सुप्रीम कोट ने उनकी सेवाई यथा बहाल रखी अब जब वो पूरा कारेकाल कर चुके हैं और जो है पातर है रेगुलर होने के तो उनको इस बजट में रेगुलर किया जाना चाहिए था अभी भी मौका है कल बजट जो है मुख्यमंत्री जी ने पारित करवाना है उससे पहले मुख्यमंत्री जी अपने बजट में इनको शामिल कर सकते हैं वो चाहें तो SMC के सब लोगों को इसी सत बजट में रेगुलर करने का ऐलान कर सकते हैं कोई बहुत बड़ी बात नहीं रह गई है यह सिर्फ अब संकीरन राजनीती इसमें पेच फासी हुई है कि यह कब लगे थे किसने लगाए थे कैसे है जब देश की सबसे बड़ी अधालत का फैसला आ गया है गौर्मन शुड इंप्रिमेंट दोस ओर्टर इन लेटर एंड स्पिरेट और SMC के सब लोगों को पका कर दिया जाना चाहिए भाजपा सदसे नरेंद्र बराक्टा के मूल और कॉंग्रिस सदसे जगत सिंग नेगी केनुपूरक सवाल का जवाब देते हुए जलशक्ती मंतरी महिंद्र सिंग ठाको ने कहा कि फसल बीमा योशना के तहत बागवानों को बीते तीन सालों में 128 करोड रुपे का लाब दि के दरान किसानों और केंद्र वराज्य सरकार ने बीमा के प्रीमियम के रूप में कुल 248 करोड अठासी लाख रुपे जमा करवाए हैं महिंद्र सिंग ठाको ने कहा कि प्रदान मंतरी फसल बीमा योशना किसानों के लिए बहुत ही फायदे मंद है लेकिन बीमा कंपनियों की वजह से बागवानों को लाब नहीं मिल रहा है महिंद्र सिंग ठाको ने फसल बीमा योशना को लेकर विधायक नरेंद्र बराक्टा के सवाल का जवाब दिया भाजपा विधायक राकेश जमवाल के एक सवाल के जवाब में जलचक्ती मंतरी महिंद्र सिंग ठाको ने कह कि प्रदेश के दुर्गम क्षेत्रों में सिंजाई की सुविधा देने के लिए सरकार ने 48 करोड रुपे का प्रोजेक्ट मंजूरी के लिए केंडर सरकार को भेजा है। इसमें 21 जनवरी 2021 तक 11 भवनों का निर्मान का पूरा हो चुका है, 5 भवनों का निर्मान का प्रगती पर है और 13 भवनों का निर्मान का अभी तक शुरू नहीं किया गया है। के ही स्कूलों के टेंडर कर दिये। उन्होंने कहा कि ठेकिदारों को अब पैसा नहीं मिल रहा है। Bureau Report, City Channel, Shimla का लघने का यहिए भा रहाय हैं